Hey guys, I welcome you all to my channel SSE Smart Classes बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका SSE Smart Classes चैनल में आज का हमारा टोपिक भी बहुत ज़्यादा important है आज का हमारा टोपिक है Special Economic Zone इससे पहले ये PDF जो है वो पूरी के पूरी complete है डिटेल आप सारी description में चेक कर सकते हैं content भी आप पूरा का पूरा free of course मैंने अपना playlist में डाल दिया है link description में वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं और ये PDF का price भी बहुत ज़्यादा कम है lecture सारे आपके free of course रहेंगे lifetime में आप इनको access कर सकते हैं और पूरे के पूरे best तरीके से मैंने करवाए हैं तो आप देखिए special economic zone क्या होता है नाम से ही पता चल रहा है special यानि कि इसमें कुछ तो special होगा तो basically एक geographically limited सा area होता है geographically सा limited area होता है और इसमें क्या होता है क्यों basically specific है क्योंकि इसमें जो businesses किया जाते हैं जो trade किया जाता है जो tax laws हैं वो different है as compared to the whole of the country as compared to the whole of the country क्योंकि बाकी country से यह बाकी पूरा इंडिया है और यह basically SCZ है तो इससे यह basically क्या है थोड़ा सा अलग है क्योंकि यहाँ पे आपको पता है SCZ है इसमें basically SCZ special economic zone बने क्यों थे ताकि किसी भी देश की किसी भी country की export को बढ़ावा मिल सके क्योंकि हमारा जो forex था foreign exchange reserve था जिसमें आपकी जो बाकी देशों की currency थी वो आने जुरूरी थी तभी हम क्या थे कोई भी चीज है बहार से import कर सकते थे हमारे पास एक minimum forex होना चाहिए था वो कैसे आएगा वो जब हम export करेंगे export से क्या होगा हमारा समान जो है वो भार के लोग खरीदेंगे और बदले में हमें क्या मिलेगा उसके अगर US से खरीद रहा है तो हमें dollars मिलेंगे कोई भी currency जो भार की है जो foreign exchange currency है domestic को चोड़के वो हमें मिलेगी तो export को बढ़ावा देने के लिए basically ये company जो थी ये special economic zone में register करवाई गई थी तो इसमें क्या है basically देखा जाए तो कोई भी यहाँ पे company है SCJ में investment क्यों करेगी अगर government उसको कुछ रियाद देगी रियाद किस चीज में दे सकती है government ये चीज देखने की है तो यहाँ पे हम देख सकते हैं तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो SCJ है इसके तहट जो ओधी होगी इकाईयां इससे जुड़ेंगी तो उसको कुछ तो benefit होगा न क्योंकि जो country है उसका export बढ़ाना है तो यहाँ पे SCJ के तहट वो company यहाँ पे register क्यों करवाएंगी कुछ तो benefit दिया जाएगा किसी भी industry को अगर हम उस पे rules and regulations थोड़े से harsh की बजाए थोड़े से उसको lenient करेंगे licensing easy करेंगे tax थोड़ा सा reduce कर देंगे तो जाहिर सी बात है company आएंगी और अपना investment करेंगी तो इससे company का अगर profit होगा तो basically export increase होगा तो इसी चीज को बढ़ाने के उदेश्य से आपका special economic zone जो है वो बनाए गया था तो goal यही है increase FDI foreign direct investment को increase करना, increase trade and export job creation, ease of doing business, business जितना करना असान हो जाए, increase entrepreneurship and overall development of the country and it is governed by a single administration और single administration जो इसका परशाष्चनिक level है that is the government, वो ही इसको क्या कर रही है अभी control कर रही है उसके बाद देखे, again वो ही question जो सबके दिमाग में basically आई जाता है, कि क्यों company जो हो basically इसमें invest करें आए, ऐसा क्या दे रहे हो आप तो यहाँ पर जैसा कि यही है कि यह basically geographical limited area है, जिसमें tax large जो बाकी country से क्या है, अलग है बाकी देश से अलग है तो a company can produce goods at lower prices due to the various incentives इसमें क्या है, incentives government की दरफ से provide किये जाते है, ठीक है, incentives are being provided by the government इसमें tax के जो rates से बहुत ही जादा कम है मतलब अलग अलग तरीके के हैं, जैसे कोई भी company है, अगर उसको मुनाफ़ हो रहा है, तो उसके 50% मुनाफ़ पे tax नहीं लगता, इस तरह से अलग अलग scheme लेके आती है, excise duty नहीं लगेगी, custom duty नहीं लगेगी, तो काफी अगर rules on regulation थोड़े से easy होंगे, जैसे मैंने आपको बताया 19th century canway में आपका क्या आया था LPG model आया था, आपका LPG model liberalization, privatization and globalization, तो East India company जब भारत में आयी थी और भारत को गुलाम बना दिया था, तो इसी के डर से, जो हमारी previous की government थी, जो BJP government थी, बस वो इसी चीज को सोच रही थी, कि अगर ऐसा दुबारा से हो गया तो हमारा इंडिया कहीं दुबारा गुलाम ना बन जाए, लेकिन मनमोहन सिंग ने forex बहुत कम हो रहा था, तो मनमोहन सिंग ने काफी risk लिया और LPG model के तहत ये risk को ठाकर के उन्होंने देखा कि उसका जो परिनाम निकला, बहुत ही ज़्यादा शांदार परिनाम था, इतनी ज़्यादा कमपनियां investment करने आई भारत का forex बढ़ा, और इतनी ज़्यादा भारत में आज देख लीजिए ये service sector कितना भूम कर रहा है कितनी ज़्यादा consultancy हैं भारत में service based companies हैं, IT companies हैं, जो की काफी अच्छा profit कमा रही हैं और उससे देश में रोजगार कितना बड़ा है, रोजगार season कितना हुआ है तो इसी के तहट जो SCZ है वो भी कुछ इस तरीके के rules and regulation को harsh करने के बजाए थोड़ा सा lenient बनाया गया है better export facilities and regulations प्रोवाइट किया गया है इसमें lower or duty free import for वो ही मैंने जैसा आपको बताया raw materials के लिए duty free import किया गया उसको जो connectivity है क्योंकि basically ये जो SCZ के तहट जो companyya लगती है SCZ के जो area होते हैं काफी दूर-दूर होते हैं दूर दराज के गाओं में होते हैं तो वहाँ पे company को अपना ठीक से संचालन करने के लिए अच्छी connectivity चाहिए अच्छी connectivity का मतलब वहाँ पे road की अच्छी facility होनी चाहिए air अच्छी होनी चाहिए वहाँ पे और water की facility होनी चाहिए यह सारी चीज़े बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है और एक electricity भी सबसे main factor है electricity भी वहाँ पे 24 hours होनी चाहिए and less bureaucratic hurdles और यह जो political hurdles हैं जो अफसर शाहिए है basically इतनी ज़्यादा इसमें नहीं होगी SCZ में तो अफसर लोग भी ज़्यादा परिशान नहीं करेंगे तो यह कुछ aim रखे गए थे उसके बाद है कि SCZ can be multi product and services or can be focused on one sector only and the special economic zone act जो है वो 2005 में आया था जो सबसे पहले act आया था अभी यह 2019 में भी एक नया act आया है उसमें दो-तिन बाते हैं वो मैं आपको बता दूँगा इस वीडियो के end में ही जो आपके exam point of view से ही important है एक branch sorry, a bank branch set up and located in an SCZ कोई भी एक bank branch है वो अगर SCZ के दाइरे में locate की जाए, set up की जाए तो उसको हम बोलते हैं offshore banking unit SCZ can be created by the central government or the state government separately or jointly दोनों jointly भी work कर सकती हैं जिसमें central government और जो state government है वो सीधा-सीधा आपस में काम कर सकती हैं मिलकर के या फिर दोनों individual level पे कर सकती हैं and can be created by the private entities also और एक private entity भी इसमें आ सकती है उसके बाद है कि the government has recently constituted a group to study the economic, special economic zones, policies of India अब यहाँ पे SCZ तो बना दिया लेकिन उसके साथ में कुछ policies भी time to time जो है वो build up करनी पड़ती है तो उसकी study के लिए एक group को इन्होंने बनाया है यह जो group है किसके दौरा संचालित किया जाता है यह किया जाता है आपका भारत for chairman बाबा कल्यानी के दौरा यह जो group है वो basically क्या करता है इस group का काम क्या है वो हम देखेंगे इस group का काम क्या है to suggest improvements in the policy to make it more exporter friendly ठीक है export friendly हो जाए तो इस तरह की improvement की जाएन चाहिए to make the policy compatible with the WTO World Trade Organization की guidelines के according यह जो policies हैं यह compatible हो जो first SCZ है यह जो set up हुआ था वो कांडला में हुआ था कांडला special SCZ in Gujarat उसके बाद देखें it was set up in 1965 it was the first SCZ to be set up in Asia and it is the largest multi product SCZ in India भारत में भी काफी सारे SCZ हैं लेकिन उससे आदे से ज़्यादा आपके क्या है non-functional है यानि कि उनके लिए land ही require नहीं हो रही तो कैसे फिर हम भारत जो है वो SCZ का सपना देखें export का भढ़ाने का सपना जो है वो देख सकता है इतने ज़्यादा SCZ अभी क्या है non-functional है काम ही नहीं कर रहे वो आगे देखिए Special Economic Amendment Bill 2019 जैसा कि मैंने आपको बताए इस रिलेटिड जो important important चीजे थी देखें कौन सी ministry के अंदर आता है जिनोंने ये किया है तो ये basically आपका Commerce and Industry ministry के अंदर आता है अभी currently अगर मैं बात करूँ तो minister पियुश गोयल उसके बाद देखें introduce हुआ था लोकसभा में 24 जून 2019 को पास हुआ लोकसभा में 26 जून 2019 को और राजे सभा में पास हुआ 27 जून 2019 को ये basically amend करता है Special Economic Zone Act 2005 and replaces an ordinance that has promulgated on March 2nd 2019 राइट के बाद देखिए amendment in the SCZ तो सबसे पहले देखे under the original act जिसमें एक person की जो definition थी जिसमें जो basically SCZ की काईयों को लगा सकता है तो वो क्या क्या थी इसमें आपका था individual था कोई भी individual Hindu undivided family a company a cooperative society a firm और an association of persons ठीक है इसके अंडर ये सारी चीजे आते थी तो अभी जो bill है इसमें दो नई category जो है वो शामिल की गई है अभी इसमें ट्रस्ट को भी शामिल किया गया है या फिर एक दूसरी जो entity है उसको भी शामिल किया गया है अभी जो दूसरी entity है जैसे ट्रस्ट एक itself entity थी जो जो जोड़ी गई थी इसी तरह से एक डूसरी identity है वो भी इसके तहर जोड़ी जाएगी वो अगर बाद में जरूरत पड़ी government को तो वो कर सकते है तो उसके लिए एक special amendment है वो करने की जरूरत नहीं है जैसे अभी ये add किये हैं तो इसके लिए अलग से pass किया था तो वो सब करने की जो है वो जरूरत नहीं पड़ेगी तो यह शामिल किया गया था आगे देखिएगा एक्जाम्पल के तोर पे बाबाराम देव पतांजली योग पेटेट ट्रस्ट है विच ओप्रेट्स हरिद्वार से ओप्रेट होती है इट केन नाओ ओप्रेट फ्रों विशाका पत्नम SCJet और एक्सपोर् जो समान है दूसरी कंटर में किस के तुरू जाएगा टांस्पोर्टेशन मीडियम या तो वो बाइर ओड जाएगा या फिर भायशिप जाएगा या फिर भाय एर जाएगा यह निकितुरी चीज़ों के तुरू पर बढ़ेगा तो यहाँ पर ये पोड़ बैसिकली एक्स! पोर्ट होना शुरू हो गए समान तो वही SCJ के थुरू ये जो ट्रस्ट है ये बेसिकली ओपरेट कर रही है तो इसके तहत और भी कहीं चीजें है जैसे कोई भी व्यक्ति है व्यक्तिकत बंदा है वो अपने उध्योगों की काईयां जो है वो SCJ के थुरू ओपरेट करवा सक तो ऐसी कई चीजें जो है वो इस amendment will में आये थी तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा धन्यवाद